इस वीडियो सीरीज में हम लोग कवर करेंगे 3D modelling interior scene का बिल्कुल scratch से। फुल प्रोजेक्ट मॉडलिंग कुछ इस तरह से है। Furniture modelling and interior component modelling, modular kitchen design and modelling और मटेरियल इन VRay5। चलिए शुरू करते ही।
ये हमारा Interior Scene 2, इसमें हम लोग देखेंगे फुल Interior Scene की 3DModeling एंड देन उसका VRay पे रेंडर। इसमें हम लोग पूरी furniture modeling, आपका dining area, modular kitchen overall cover करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सिंस हम लोग का आर्किटेक्चर प्लान है तो सबसे पहले हम लोग यूनिट सेटअप में, सिस्टम यूनिट सेटअप में इंचेस सेट करके ओके कर देंगे एंड स्टैंडर्ड यूनिट पे भी इसको इंचेस करके ओके कर देंगे। सीन की स्टार्टिंग के लिए हम लोग सबसे पहले एक बॉक्स बनाते हैं और उस बॉक्स को पार्टीशन करते हैं ताकि हम लोग जो भी जिस एरिया में बिलोंग करता है उस चीज़ में बिलोंग करे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला स्टेप ये होगा कि सबसे पहले हम लोग ज़रा टॉप व्यू पे आते हैं, ऊपर व्यू क्यूब पे इस पर क्लिक करके, और ऑर्थोग्राफिक व्यू में हमेशा मॉडलिंग करिए। एंड नॉर्मली हम लोग बॉक्स सिंपल ड्रॉ कर देते हैं एंड देन हम लोग इसका साइज़ को एंटर करते हैं। जो हाइट हम लोग की रहेगी वो जनरल रहेगी, जो कि आपकी वॉल्स की रहती हैं, जो कि 10 फीट में एंटर कर दे रहा हूँ। उसके बाद विड्थ की बात करें तो जैसे कि अगर मैं इस सीन को देखूँ तो इस सीन में अप्रॉक्सीमेट आप ले सकते हैं 15 फीट के आसपास, जिसमें आपका ये पूरा एरिया कवर हो जाएगा, आपका dining area से लेके ये एरिया। सो मैं इसको 15 फीट एंटर कर दे रहा हूँ एंड जो आपकी लेंथ है वो 20 फीट हम लोग कर दे रहे हैं। तो अज्यूम करते हैं ये आपका पूरा एक लिविंग एरिया है जिसमें आपकी पूरी चीज़ें ड्रॉ होंगी। ये हमारा लिविंग एरिया। अब इसके बगल में जो आपका किचन है उसके लिए मैं क्या करता हूँ, एक रेफरेंस बॉक्स लेता हूँ जो कि ऑलमोस्ट एक किचन के साइज़ का लेते हैं, और उसके बाद हम लोग उसी पोजीशन पे एक कट लगा देंगे with the help of connect command G D table poly से, और फिर उसके बाद में उसी को हम लोग एक्सटेंड करके अपने प्लान को कवर करेंगे। ओके, सो ये हम लोगों ने एक रेफरेंस बॉक्स लिया है किचन का। अब मैं इसको कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली कर रहा हूँ और मैं दो एजेस सेलेक्ट करता हूँ, पहले आपकी टॉप एज और दूसरी सेकंड, एंड यहाँ पे कनेक्ट लगाता हूँ। कनेक्ट से होगा कि इसके बीचों बीच आपका एक सेगमेंट बन जाएगा। अब इस सेगमेंट से फ़ायदा ये रहेगा कि हम लोग यहाँ पे पार्टीशन कर सकते हैं, दिस इज़ फॉर किचन। अब आपको ये बॉक्स आप हटा दीजिए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, एक रेफरेंस के लिए ड्रॉ किया था। पार्टीशन दिखे तो उसके लिए आप फेसेट पे जाइए और यहाँ पे एच फेस को ऑन करिए, और एच फेस में आप देख सकते हैं ये एच फेस है आपका। पहले इसको बिल्कुल एंड पे ले जाइए, वॉल के बिल्कुल एंड पे, और उसके बाद आपको जितनी दूरी पे अपना किचन चाहिए वो कर दीजिए। एंड पे जाने के बाद आप ये जो बटन दिख रही है आपकी स्नाइपर जैसी, इस बटन पे क्लिक करिए ताकि वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे जाए और इसमें जितनी दूरी पे आपको चाहिए वो टाइप कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे जितनी दूरी पे मुझे किचन की पोजीशन वॉल चाहिए वो मैंने टाइप कर दी है, मुझे उतनी दूरी पे किचन का एक पार्टीशन मिल गया। तो इससे फ़ायदा ये हुआ कि एग्जैक्ट डिस्टेंस पे हम लोगों ने वो पार्टीशन को क्रिएट किया। आपकी अब एट फीट की दूरी पे आ गई है, तो अब आपका काम आसान। आने के लिए मैं क्या करता हूँ, ये पॉलीगन को सेलेक्ट करता हूँ और इसको मैं एक्सट्रूड कर देता हूँ जितना मुझे किचन का एरिया चाहिए। तो इसको सेलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करते हैं, एक्सट्रूड कर देते हैं और यहाँ पे टाइप कर देते हैं अप्रॉक्सीमेटली टेन फीट। तो आपका टेन फीट एरिया आपका this portion will belong to kitchen. सबसे पहले हम लोगों ने लिविंग बनाया और ये एरिया अब जो है आपका वो किचन एरिया में इंक्लूड हो जाएगा। हम लोग क्या करेंगे, आपका दिस एरिया जो DiningArea है उसको करते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये जो सामने वाला पॉलीगन है उसको सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे। जैसे आपका जो दिस एरिया डिलीटेड। अब हुआ क्या कि आपके पास लिविंग एरिया बचा, आपके पास किचन एरिया जो कि पहले से क्लोज है, आप सीन में देख सकते हैं, और ये एरिया जो अब बनने वाला है वो आपका बनेगा DiningArea. इतना होने के बाद अब हम लोग क्या करना है कि भाई ये चीज़ आपको ऊपर से क्लोज दिख रहा है, अंदर से ये हॉलो है बिकॉज सब कुछ एक है। मतलब मैं इसको वायर फ्रेम में ज़रा इसको दिखा रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, आप ऊपर से देख रहे हैं और ये जो एरिया आपको यहाँ दिख रहा है दिस इज़ हॉलो। अब इसको फिल करने के लिए मैं क्या करूँगा, इस एज को सेलेक्ट करता हूँ और इसको शिफ्ट के साथ होल्ड करके वाई एक्सिस में एक्सट्रूड कर देता हूँ, जिससे क्या होगा कि ये एरिया वॉल के एरिया में आ जाएगा जहाँ पे आपका जो टीवी यूनिट है वो चीज़ लग के आ जाएगी। तो हम लोग का this is your living, this is your TV unit and this area belongs to now kitchen. अगर आपको किचन छोटा लग रहा है तो आप मैनुअली इसके वर्टेक्स पकड़ के थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। ये आपका हम लोगों ने किचन एरिया रख दिया, हल्का सा आप थोड़ा कम भी कर दीजिए, यहाँ तक तो परफेक्ट है। अब अगली चीज़ क्या है कि हम लोग को जो DiningArea है उसको बनाना है। सो DiningArea के लिए हम लोग क्या करते हैं कि भाई पहले तो मैं ज़रा इसको फेसेट कर देता हूँ ताकि थोड़ी चीज़ समझ में आए। हाँ, तो ये हम लोग का हो गया किचन लिविंग पोर्शन। अब जो DiningArea में जो डाइनिंग टेबल और वो रखी है उसके लिए कोई फ्लोर नहीं है अभी यहाँ पे। तो हम लोग क्या करते हैं भाई, नीचे वाली जो है जो उसको पकड़ के एक्सट्रूड कर देंगे फ्लोर बनाने के लिए। कौन सी एज, आप एडिटेबल पॉली में जाइए, एज पे जाइए एंड दिस एज, इस एज को सेलेक्ट करिए, शिफ्ट को होल्ड करिए और सिंपली एक्स एक्सिस में इंक्रीज कर दीजिए। एंड सिंपली इसको यहाँ से मैं इंक्रीज कर दे रहा हूँ शिफ्ट को होल्ड करके वाई जेड एक्सिस में, ताकि ये बन जाए इसकी वॉल। थोड़ा सा आगे पीछे हो गया, ऐसा कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सिंपली इसके वर्टेक्स को पकड़िए, दोनों वर्टेक्स को, और मैनुअली एक्स एक्सिस में आप इसको खिसका दीजिए।
और उसके बाद आपका इस तरफ से भी वॉल पूरी तरह क्लोज होगी, तो उसके लिए मैं फिर से एज सिलेक्शन पे जाता हूँ एंड इस तरफ वाली जो वॉल है उसको सेलेक्ट करते हैं और एक्स एक्सिस में शिफ्ट के साथ मूव कराते हैं, तो ये वॉल भी आपकी क्रिएट हो गई। और ऊपर आपका जो बचा सीलिंग, सो उसके लिए मैं दिस एज को सेलेक्ट करता हूँ और एक्स एक्सिस में शिफ्ट को होल्ड करके इसको भी एक्सट्रूड कर देता हूँ, तो ये आपकी बन गई सीलिंग। थोड़ी बहुत जो वॉल आगे पीछे हो गई है, थोड़ा सा दिख रहा होगा आपको, उसको ज़रा सही करते हैं। तो मैं इस एज को सेलेक्ट करके हल्का सा नीचे कर देता हूँ ताकि उसी पोर्शन में आ जाए। एंड दिस इज़, तो दिस इज़ ओवरऑल हम लोग का प्लान इन थ्री डी जो इस सीन में दिख रहा है उसको हम लोगों ने मैनुअली क्रिएट किया है, जिसमें हम लोग का living, kitchen and dining area है। यहाँ तक तो हम लोग का बहुत अच्छे से आ गया। अब हम लोग क्या करते हैं, सब पॉलीगन सेलेक्ट करके, क्योंकि अभी तो सब अटैच है, मैं इन सबको सेलेक्ट करके डिटैच कर रहा हूँ और नेमिंग दे दे रहा हूँ ताकि सब कुछ अलग हो जाए। तो हम लोगों ने ओवरऑल ऊपर को सेलेक्ट किया, डिटैच किया, उसको नाम दे दिया सीलिंग, ओके कर दिया। अब इससे फ़ायदा ये रहा कि जो भी चीज़ आप नेमिंग करके डिटैच करेंगे वो आपके नीचे एक तरीके से लेयर बनती जाएगी। यहाँ पे दिख रहा है सीलिंग, और अब इस सीलिंग को मैं शो और हाइड कर सकता हूँ। ये देखिए, अभी पीछे का इसलिए नहीं दिख रहा क्योंकि परफॉर्मेंस मोड में है, तो ज़रा मैं इसको परफॉर्मेंस मोड से हटा देता हूँ ताकि ये ढंग से समझ में आए। स्टैंडर्ड में कर रहा हूँ। और अगली चीज़ जो हम लोग लेते हैं, दूसरी चीज़ को डिटैच करते हैं, क्योंकि अभी सब कुछ एक एडिटेबल पॉली में है। तो हम लोग ने क्या किया, पहले एक साथ बनाया, अब उनको डिटैच कर रहे हैं, अलग-अलग पोर्शन बना रहे हैं। तो जो किचन वाली वॉल है ज़रा उस पर आते हैं, पॉलीगन सिलेक्शन में आते हैं, ये पॉलीगन और ये पॉलीगन सेलेक्ट करिए, इसको डिटैच करिए और नाम दे दीजिए इसको किचन वॉल, ओके कर दीजिए। ये भी आपका लेयर में आ चुका है, जिसको भी हम लोग शो और हाइड कर सकते हैं। हाइड कर दे रहा हूँ अभी के लिए। फिर जो ओवरऑल आपकी जो आउटसाइड वॉल है उसको सेलेक्ट करिए, सारे पॉलीगन्स डिटैच करिए और इसको नाम दे दीजिए सिंपली वॉल करके, ओके कर दीजिए। एंड लास्टली आपका बचता है दिस इज फ्लोर, तो सभी पॉलीगन को सेलेक्ट किया, डिटैच किया और इसको नाम दे दिया हम लोगों ने फ्लोर, ओके किया। अब इस चीज़ से फ़ायदा ये हुआ कि पहले तो एक बॉक्स था, सब कुछ एक साथ अटैच था, लेकिन अब सारी चीज़ें अलग-अलग हैं लेकिन डिटैचेबल भी हैं, जिससे जिस वक्त पे बॉक्स में तो अब कुछ रहा नहीं क्योंकि सब कुछ अब डिटैच हो चुका है। जिस चीज़ पे जो काम करना होगा हम उस चीज़ को ओपन करेंगे। जैसे वॉल को मैं शो हाइड कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं आउटसाइड वॉल हट जा रही है, दिस वन।
किचन वाली अगर मैं वॉल कर रहा हूँ तो किचन वाली वॉल हट जा रही है। अब इसको मैं आइसोलेट कर सकता हूँ, थिकनेस दे सकता हूँ, जब काम करना होगा उसी वॉल पे आएंगे। फ्लोर को हाइड करेंगे, फ्लोर की वॉल हाइड होगी। सीलिंग को हाइड अनहाइड करेंगे तो वो हाइड होगी। तो जिस पे काम करना होगा उसको ओपन करेंगे और उसी पे काम करेंगे, बाकी कोई चीज़ छेड़ी नहीं जाएगी। चलिए अब आगे चलते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि भाई हर चीज़ हम लोग मॉडलिंग करेंगे, तो इसमें सबसे पहले जो हम लोग बनाते हैं टीवी यूनिट बनाते हैं, जो कि आप इस समय देख रहे हैं। टीवी यूनिट के लिए हम लोग क्या करेंगे भाई, हम लोगों ने सिंस लेयर बना रखी है तो सबसे पहले सीलिंग को सेलेक्ट करते हैं और अपनी लेयर से सीलिंग को कर देते हैं हाइड। सीलिंग को हाइड करने के बाद आपकी ये वॉल बची जिस पे हमें अपनी टीवी यूनिट बनानी है। तो इस वॉल को सेलेक्ट करता हूँ मैं ज़रा, ये जो आप देख रहे हैं वॉल को सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए और आइसोलेट कर दीजिए। अब जो मेजर काम है आपका वो सब इसी वॉल पे होगा। अब यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कितनी हाइट के ऊपर ये जो वाइट कलर का पोर्शन है वो है, तो मैं वन एंड हाफ फीट पे ले ले रहा हूँ, जो कि आपकी एक नॉर्मल हाइट है। तो वो कैसे लेंगे, उसके लिए मैं एडिटेबल पॉली में जाता हूँ, एक एज ये, एक एज ये, राइट क्लिक करके कनेक्ट लगा देता हूँ, जिससे होगा क्या कि हमारा ये मिड में आ जाएगा। मैं इसको बिल्कुल नीचे ले आता हूँ, ओके कर देता हूँ। उसके बाद अगला स्टेप क्या होगा, जो हम लोगों ने अभी लास्ट जस्ट किया कि भाई हम लोग का ये चीज़ ऑन है, इसी पोजीशन से Z में आपको कितना जाना है, जो वन फीट सिक्स इंचेस। मैं एंटर मारता हूँ तो उतनी दूरी पे हमारा ये जो आ, कट था, कनेक्ट था, वो शिफ्ट हो जाएगा। अब आगे क्या है कि ये जो आपका टीवी यूनिट का वाइट पोर्शन है उसको बनाते हैं, तो उसके लिए इन दोनों को सेलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करके कनेक्ट मारते हैं, वो नीचे पोजीशन पे आ जाएगा। ओके कर दीजिए और अप्रॉक्सीमेटली मान लीजिए चार फीट पे मैं इसको शिफ्ट कर देता हूँ। तो ये पोर्शन आ गया वाइट पोर्शन जहाँ पे आपकी टीवी रखी जाएगी। अब अगला पोर्शन क्या है कि भाई इस जो डेप्थ है इसको थोड़ा सा हम लोग एक्सट्रूड बाहर की तरफ करेंगे, अगर आप सीन में देख रहे हैं तो उसके लिए मैं फिर से राइट क्लिक करके एक्सट्रूड मारता हूँ, अंदर की तरफ नहीं बाहर की तरफ। तो बाहर की तरफ लगभग आप छः इंच डाल सकते हैं। छः इंच अगर आपको ज़्यादा दिख रहा है तो आप इसको कम भी कर सकते हैं। तो जैसे मैंने छः इंच डाला, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है इस कंपेयर टू, तो मैं क्या करता हूँ इसके पॉलीगन को सेलेक्ट करता हूँ और इसको थोड़ा सा मतलब एक्सट्रूड करता हूँ छः इंच की जगह तीन इंच, ओके करते हैं। तो ये आपका सही अब आ रहा है। दिस इज़ द एरिया जहाँ पे आपकी टीवी यूनिट और नीचे उसका स्पीकर है वो आपका आ जाएगा।
अब नीचे जो आपको एक कैबिनेट दिख रही है, जरा उसको बनाते हैं। कैबिनेट के लिए सेम प्रोसेस, हम लोग कनेक्ट लगाएंगे तो उसके लिए एज मोड में आते हैं, एडिटेबल पॉली में हम आई। एज मोड में जाने के बाद हम लोग एज सेलेक्ट करते हैं। हम लोग एज मोड में आने के बाद इस एज और इस एज को सेलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करके इस पर लगाते हैं कनेक्ट। कनेक्ट से क्या होगा कि यहाँ पे हम लोग का एक पार्टीशन आ जाएगा बीच में, और इसको हम लोग यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो बिल्कुल फ्लोर पे नहीं है, थोड़ा सा ऊपर है। तो जो थोड़ा सा ऊपर है वो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे, या तो मैनुअली आप खिसका सकते हैं जो भी है, जितनी ऊपर पे आपको रखना है। हल्का सा मैंने मान लीजिए वाई एक्सिस में सिंपली मैं इसको शिफ्ट कर रहा हूँ इतनी हाइट पे, तो ये फ्लोर से इतनी हाइट पे ये आपका एक कैबिनेट है। अब इसको और इस एज को लीजिए, राइट क्लिक करिए, फिर से कनेक्ट मारिए। अब ये आ जाएगा पोर्शन जहाँ पे आपका कैबिनेट है। इस कैबिनेट को मैनुअली जितनी आपकी लेंथ पे रखना है उसको हम लोग रख देंगे। अब आप सिंपली इसको शिफ्ट करिए और जितनी लेंथ पे आपको लग रहा है कि कैबिनेट की जो लेंथ वाइज है वो सही हो तो बस उसको सही कर दीजिए। पॉलीगन सेलेक्ट करिए और ये पॉलीगन को सेलेक्ट करते हैं और this is your depth of, इसको एक्सट्रूड करते हैं और ऑलमोस्ट वन फिट हम लोग डाल देते हैं। इतना तो आपका कैबिनेट की जो डेप्थ है अंदर की वो होनी चाहिए। मैं इसको करके ओके कर देता हूँ। ये आपकी आ गई कैबिनेट। अब इसमें क्या करेंगे हम लोग, थोड़ा सा थ्री डी दिखना चाहिए तो इस पॉलीगन को सेलेक्ट करके मैं चारों तरफ से इंसेट लगाऊंगा। इंसेट से होगा क्या कि हमें ऐसी बाउंड्री मिल जाएगी, एक इंच पे है, ठीक है, ओके कर देते हैं। अब ये चीज़ सही है, लेकिन थोड़ा सा इसको और एडवांस करते हैं। मैं क्या करता हूँ, इसमें एक पैनल ऐड करता हूँ ताकि थोड़ा देखने में और अच्छी लगे। पैनल कैसे ऐड करेंगे तो उसके लिए सेम प्रोसेस, हम एज मोड पे जाएंगे, इस एज को और इस एज को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके कनेक्ट मारते हैं तो उसके बीचों बीच एक आ जाएगा। दो कर दीजिए और इसको बहुत पास ले आइए पिंच से। अब ये मैं क्यों कर रहा हूँ, ताकि मुझे जो दो पैनल है उनके बीच में जो पार्टीशन है वो नजर आए। ओके कर देते हैं। अब पॉलीगन मोड में हम आते हैं, इस पॉलीगन को सेलेक्ट करते हैं, इस पॉलीगन को सेलेक्ट करते हैं और हल्का सा बीवेल लगाते हैं। राइट क्लिक करके बीवेल, प्रेस एंड होल्ड करिए, लेफ्ट माउस बटन, आगे की तरफ आइए, लेफ्ट क्लिक करिए ताकि फिक्स हो, फिर रिलीज करिए और अंदर की तरफ आके लेफ्ट क्लिक करिए ताकि फिक्स हो। ये मैनुअल बीवेल लगाने का तरीका है, थोड़ा आप ट्राई करेंगे आ जाएगा। तो इससे फ़ायदा क्या है कि अब ये थ्री डी में पैनल दिखेंगे। एच फेस को जैसे ऑफ करके अगर मैं दिखाऊं आपको, ये देखिए, तो ये थ्री डी में मेरे पैनल्स दिख रहे हैं जो कि देखने में मुझे लग रहा है कि कैबिनेट्स के पैनल। तो ये छोटी छोटी ट्रिक्स हैं जिससे आपका थ्री डी में विजुअलाइजेशन अच्छा आता है।
अब जरा ऊपर देखिए, जो वॉल्स में भी एक आपको अंदर की तरफ डेप्थ दिख रही है, this one and this one. इसको अचीव कैसे करें? सेम प्रोसेस, आप एज मोड में जाइए, इन दोनों एजेस को सेलेक्ट करिए, फर्स्ट एंड सेकंड, और राइट क्लिक करके कनेक्ट मारिए। मेरे पास यहाँ पे दो आ जाएंगी, ओके, मैं इसको ओके कर देता हूँ। उसके बाद हमें क्या करना है कि इसको आप मैनुअली जितना शिफ्ट करना है आप कर सकते हैं। भाई ये आपकी दो एजेस हैं एंड इसी तरह ये पूरी नीचे तक कंटिन्यू है, तो सेम प्रोसेस मैं इसके साथ भी कर रहा हूँ। एक एज ये जो इसके नीचे है और एक एज ये, राइट क्लिक करते हैं और कनेक्ट मारते हैं। ये हम लोग की एक यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे दो आई है, मैं केवल एक ले रहा हूँ क्योंकि एक आपकी कैबिनेट के अंदर चली जाएगी। और मैनुअल इसको एक्स एक्सिस में हम लोग लेफ्ट माउस बटन से शिफ्ट करते हैं और अलाइन करने की कोशिश करते हैं उसको। अब यही कंटिन्यू पूरा नीचे तक गई है, यहाँ पे रुकी तो है नहीं, तो हम लोग क्या करते हैं, ज़रा नीचे तक पूरी इसको क्रिएट कर लेते हैं। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सेम प्रोसेस। अब यहाँ पे दिक्कत ये आती है, जैसे अभी दिखा रहा हूँ, इन दोनों को सेलेक्ट करके अगर मैं राइट क्लिक करके कनेक्ट लगाता हूँ तो मेरा कनेक्ट आएगा टेढ़ा। अब इसको कैसे रेक्टिफाई कर सकते हैं, बहुत अच्छा तरीका है। आप इस कनेक्ट को सेलेक्ट करिए, इसकी सेटिंग्स में आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा कंस्ट्रेंट, उसको एज लगा दीजिए। अब एज से क्या होगा, एज मेंटेन रहेगी और अब आप इसको रोटेट करेंगे तो मैनुअली बिल्कुल सीधी आप इसे कर सकते हैं। कंस्ट्रेंट एज का मतलब एज आपकी कहीं नहीं जाएगी। तो मैनुअली मैंने इसको रोटेट किया, सीधा किया और एक्स एक्सिस में मैनुअली इसको इसी के साथ ऑलमोस्ट अलाइन कर दिया, आप देख सकते हैं। तो अब ये दिख रहा है कि वही आपकी लाइन ऊपर से लेके नीचे तक आ गई। अब इसको थिकनेस देते हैं। थिकनेस कैसे देंगे, सबको सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए और चैम्फर लगा दीजिए। चैम्फर से होगा क्या कि भाई इनमें थिकनेस आ जाएगी हल्की सी, बहुत। कितनी की थिकनेस चाहिए, देखिए बाकी थोड़ी सी थिकनेस देता हूँ मैं, हल्का सा, बहुत माइनर सी थिकनेस, ट्वेंटी ज़्यादा दिख रही है, फोर्टीन के आसपास आपकी सही है। अब देखिए इसमें ये चीज़ गड़बड़ी हो गई, यहाँ पे आपका अलग आ रहा है, तो मैं ज़रा इसको क्रॉस कर रहा हूँ। अभी के लिए केवल हम लोग ऊपर वाली एजेस को सेलेक्ट करके उन पे खाली चैम्फर लगा रहे हैं, वही फोर्टीन का जो आया था।
हम लोगों ने जो लास्ट सेटिंग की थी वो सेव रहती, तो उसी पे आके मैं इसको ओके कर दे रहा हूँ। अब नीचे वही ये जो दिक्कत आ गई उसको कैसे करें, तो देखिए आप अभी चैम्फर लगाएंगे वो टेढ़ा ही आएगा, क्योंकि बिकॉज यहाँ पे कटिंग कई सारी थी तो चैम्फर कभी सीधा आ ही नहीं सकता, ऐसे आप देख सकते हैं। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, तो उसके लिए सेम प्रोसेस कि भाई हम कनेक्ट लगा देते हैं फिर से। हम सेलेक्ट करते हैं इसको, नॉट दिस वन, इस एज को, इस एज को राइट क्लिक करिए, कनेक्ट लगा दीजिए। अब कनेक्ट से होगा क्या, मेरे पास एक एज और आ जाएगी, इसको कर दीजिए ओके और शिफ्ट करिए और ऑलमोस्ट उसी के बराबर जो है उसको अलाइन कर दीजिए। जो काम इसमें किया है वही काम आपको इसके नीचे वाले में भी करना है। सेलेक्ट करिए इसको, सेलेक्ट करिए इसको, राइट क्लिक करिए और कनेक्ट लगा दिए। जाहिर सी बात है टेढ़ा आएगा और इसको सीधा करने का तरीका हमने पहले ही देख चुका है। भाई एडिट ज्योमेट्री में कंस्ट्रेंट होते हैं, एज कंस्ट्रेंट लगा के अब मैं इसको रोटेशन में कर सकता हूँ। बहुत अच्छे से हल्का सा रोटेशन करिएगा और मैनुअली इसको अलाइन कर दीजिएगा और इसको अब शिफ्ट करिए इसी के बराबर अलाइन। तो उससे होगा क्या, थोड़ा सा ये अभी सीधा नहीं हुआ है तो मैं सेलेक्ट करके फिर से इसको रोटेट कर रहा हूँ। अब ये परफेक्टली अलाइन हो चुका है और इसको हम लोग खिसका देते हैं। तो ये आपका ये यहाँ तक बन चुका है, जिसमें हम लोगों ने कैबिनेट, टीवी यूनिट और वॉल का जो इस तरीके से बना दिया। अब वॉल की ये जो डेप्थ है वो अंदर की तरफ थोड़ी सी आपकी दिखनी चाहिए, तो हम क्या करते हैं, सभी पॉलीगन को सेलेक्ट करते हैं एक साथ और एक्सट्रूड कर देते हैं, बाहर की तरफ नहीं अंदर की तरफ। तो मैं इसको मैनुअली ये अंदर की तरफ दे रहा हूँ, बहुत हल्का सा, इतना अप्रोक्सीमेटली सही है, एक इंच के आसपास। ओके कर दीजिए, बाहर आ जाइए। इससे आपका ये थ्री डी में आप देख सकते हैं काफ़ी एक अच्छा आ रहा है। मैं ज़रा इसको परफॉर्मेंस मोड में दिखा रहा हूँ, ये देखिए बिल्कुल आपका वैसे ही लुक आ गया जैसा कि आपका रेफरेंस इमेज में आपको देखने को मिल रहा है। चलिए यहाँ तक तो वॉल हो गई। अब आते हैं हम लोग अपनी दूसरी वॉल पे। जैसे आप देख सकते हैं जो चीज़ें हमने बनाई थी सो राइड करने पे हम लोग देख सकते हैं। स्टैंडर्ड में हम लोग की पूरी चीज़ ऐसे है। और अब हम लोग बनाते हैं जो इस समय अपोजिट वॉल है, दिस वॉल, जहाँ पे आपका एसी और ये जो एक सेल्फ बनी हुई है उसको हम लोग ज़रा डिज़ाइन करते हैं। तो उसके लिए देखिए क्या करना है, बहुत आसान तरीका है, आपको एक कनेक्ट लगा के पहले एक पार्टीशन देना है सेल्फ का और उसके बाद उसी को अंदर की तरफ एक्सट्रूड कर देना है। तो मैं क्या करता हूँ भाई, इस वॉल को सेलेक्ट करके आइसोलेट कर देता हूँ ताकि केवल ये बचे। अब आप कनेक्ट लगाइए, तो उसके लिए मैं एज मोड में जाता हूँ हम ये एज पकड़ते हैं, इसी के अपोजिट एज पकड़ते हैं, राइट क्लिक करते हैं और कनेक्ट लगा देते हैं। कनेक्ट आपका आ जाएगा। हम लोग इसको पूरी तरीके से आपका नीचे की तरफ शिफ्ट कर देंगे पहले तो, ताकि हम लोग जितनी हाइट पे देना है वो दे सकें। या मैनुअली आप नीचे ना भी शिफ्ट करें तो ऑलमोस्ट आप इस साइड पे रख सकते हैं। अब इसके ऊपर जो है आपका वो बनाते हैं, और आप ध्यान से देखिए कि जो ऊपर है आपका वो ऑलमोस्ट जहाँ पे आपका ये जो वाइट पोर्शन का, थोड़ा सा मैं इसको नीचे और कर रहा हूँ। अब ये जो है आपका जहाँ पे जो वाइट पोर्शन है वहाँ तक आपका आ रहा है, सेल्फ ख़त्म हो रही है। तो मैं आइसोलेट कर रहा हूँ, फिर से सेलेक्ट करता हूँ ये एज, दूसरी एज, राइट क्लिक करके कनेक्ट मारते हैं और यहाँ पे आने के बाद ओके करते हैं और वापस हम लोग एंड आइसोलेट करते हैं ताकि वो वॉल नज़र आ जाए और जितने पे शिफ्ट करना है उतने पे आ जाते हैं। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट कहाँ पे, जहाँ पे वाइट पोर्शन है, तो इसको मैं नीचे लाता हूँ जहाँ पे वाइट पोर्शन है। तो ये पोर्शन आ गया जहाँ पे आपकी सेल्फ की कटिंग रहेगी। और हमें इसको कुछ होल वगैरह नहीं करना है। हम लोग अब आप मारेंगे इसके परपेंडिकुलर में एक और कनेक्ट, तो उसके लिए मैं इन दोनों को टॉप को बॉटम को सेलेक्ट करके एक साथ कनेक्ट मार रहा हूँ, ओके कर देते हैं। उससे होगा क्या कि इतने वही दूरी पे हम लोग का पार्टीशन आ जाएगा सेल्फ के लिए। अब इसी तरह आपका इस तरह यहाँ पे भी है, तो सेम हम लोग जाते हैं अपने पॉलीगन में, इस पॉलीगन को सेलेक्ट करते हैं और अंदर की तरफ ज़रा मैं इसको एक्सट्रूड कर रहा हूँ ताकि हम लोग का सेल्फ का पोर्शन जो है आ जाए। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, ऑलमोस्ट आप एक फिट भी डाल दें, एक फिट भी ज़्यादा है, नौ इंचेस आप डाल दें, ओके करिए। तो ये आपका सेल्फ का रीज़न आ गया, यहाँ पे हम लोग की चीज़ें रखी हुई। अगला स्टेप जो वॉल पे आपका पार्टीशन दिख रहा है, जो हम लोगों ने इस वॉल पे किया था जहाँ पे टीवी यूनिट थी, जो अंदर की तरफ डेप्थ है, ज़रा उस पर आते हैं। उसके लिए सेम प्रोसेस, एज मोड में आइए, इसको सेलेक्ट करिए, टॉप को सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए, कनेक्ट मारिए, आपका इस तरह आ जाएगा। इसको सेलेक्ट करिए, इसको सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए, कनेक्ट मारिए, ये भी आपका एग्जैक्ट उसी पे आ जाएगा, ओके करिए। अब दोनों को सेलेक्ट करके मैं चैम्फर लगा देता हूँ ताकि मेरी जो डिस्टेंस थी, थिकनेस थी, वो आपकी आ जाए। जितना हमने ऑलमोस्ट उस पर रखा था उतना ही हम इस पर भी सेट कर देते हैं। ओके करते हैं, पॉलीगन सेलेक्ट करते हैं, दिस पॉलीगन एंड इसके नीचे का पॉलीगन, और एक्सट्रूड कर देते हैं अंदर की तरफ ताकि ये भी डेप्थ थोड़ी दिखने लगे। बहुत हल्की सी दीजिएगा, बहुत ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, ऑलमोस्ट इतनी सही है आपकी।
ओके कर दीजिए। ये आपकी डेप्थ आ गई जो कि अब थ्री में आपको दिखेगी। एज फेस अगर मैं ऑफ करूं, ये देखिए। अब इसी तरह आपको इस तरफ भी बनाना है तो एज फेस फिर से ऑन करते हैं। जो साइड में आपकी दो पार्टीशन और बने हुए हैं उन पे फिर से आते हैं, एज इस पे, इस पे, इस पे एंड लास्ट वाले पे राइट क्लिक करके कनेक्ट मार। सेम पोर्शन में इन दोनों को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करते हैं, एज लीजिए, आप एक एज कर दीजिए, पूरी एक साथ एज सेलेक्ट हो जाएगी। सेलेक्ट करिए, राइट क्लिक करिए, चैम्फर मार दीजिए तो आपकी जो लास्ट सेटिंग थी उतनी डेप्थ पे आ जाएगी। मैं ओके कर देता हूँ, पॉलीगन सेलेक्ट करता हूँ, this polygon, this polygon, this polygon, सबको सेलेक्ट करके आप एक्सट्रूड करिए, जो लास्ट सेटिंग थी वही आएगी अंदर की तरफ, और इसको हम लोग ओके कर देंगे। आपका यहाँ तक तो बन गया जो कि हम लोग का इस तरीके से आ रहा है। एज फेस ऑफ करते हैं ताकि आप देख सकें। अब ऐसे देखने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है कि हम लोग अंदर की तरफ देख नहीं पा रहे हैं। आ, अभी ये जो आगे का जो सेल्फ का रीजन है, हल्का सा पोर्शन उठा हुआ उसको बनाते हैं, लेकिन इस तरह बनाने में काफ़ी दिक्कत आएगी। तो मैं क्या करता हूँ कि जिस वॉल पे काम करना है उस वॉल को सेलेक्ट करके उसको डिटैच कर देता हूँ ताकि वही वॉल दिखे और हम लोग काम आसान हो। मतलब पॉलीगन मोड में जाइए, पूरी वॉल सेलेक्ट कर लीजिए। इसी वॉल पे हमें आगे भी काम करना है, जो चीज़ें बनानी है। तो इनको सेलेक्ट किया, नीचे आते हैं, डिटैच पे क्लिक करते हैं और इसको नाम दे देते हैं वॉल अंडरस्कोर सेल्फ। अब इससे फ़ायदा ये रहेगा कि भाई हम इसी चीज़ को सेलेक्ट करके आइसोलेट कर देंगे और इस पर अब अच्छे से अपना वर्क करेंगे। जिसमें नीचे एक हल्का सा पोर्शन जो दिख रहा है आपको उठा हुआ, उसको आप बनाते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, बॉक्स लेता हूँ और वायर परफॉर्मेंस मोड लगाता हूँ। एग्जैक्टली उसी से बने तो मैं क्या करता हूँ कि भाई two point five auto grid off करिए, 2.5 स्नैप ऑन करिए ताकि इसी पे स्नैप ले और एग्जैक्टली इतने पे जहाँ पे आपका ये ख़त्म हो रहा है सेल्फ उतने पे ये बन के आ गया। और जितनी हाइट देनी है आप डेप्थ वो दे दीजिए और अब 2.5 को ऑफ करके वाई एक्सिस में आगे की तरफ ले आइए। स्टैंडर्ड मोड में आइए और ये देखिए आपका वही पोर्शन आ गया जो कि आप सीन में देख रहे हैं। हल्का सा पोर्शन जो बाहर था आगे पीछे अपने हिसाब से आप रख सकते हैं, जैसा आपको इस सीन में दिख रहा है वही चीज़ है। अब जो साइड में किचन है वहाँ पे देखिए कि आपका डोर एक बना है और यहाँ पे अब डोर जो बनाना है उस पर वर्क करता है। देखिए डोर बनाने के लिए भी सेम प्रोसेस, आप चाहें तो भाई बूलियन कट कर दीजिए, लेकिन उससे भी आसान तरीका है कि भाई कनेक्ट लगा देते हैं।
कनेक्ट लगाने के बाद उतना हिस्सा पोर्शन आपके पास आ जाएगा डोर का, और उस डोर को बाद में डिलीट कर दें, डिटैच कर दें, फ्यूचर रेफरेंस के लिए उतने पे आ जाएगा। मतलब क्या करना है आपको, इस वॉल पे आना है, एज मोड में आइए, सेलेक्ट करिए top and this one, right click करके कनेक्ट लगा दीजिए। और अब इस कनेक्ट को मैं स्लाइड करके बिल्कुल एंड पे रख दे रहा हूँ। अब इस पोर्शन से कहाँ कितना दूरी पे डोर स्टार्ट होगा वो टाइप करते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ भाई, एब्सोल्यूट मोड ऑन करता हूँ नीचे, और यहाँ पे एक्स नेगेटिव में टाइप करता हूँ टू फीट सिक्स इंच। अब यहीं से हम लोग को फिर से कनेक्ट लगाना पड़ेगा ताकि हम लोग डोर की जो विथ है वो दे सकें। तो सेलेक्ट करिए दोनों को, राइट क्लिक करके कनेक्ट मारिए और स्लाइड करके बिल्कुल इसी चिपका दीजिए। ओके करिए और नेगेटिव एक्स में जितनी आपकी विथ है डोर की वो डालिए, मतलब माइनस का थ्री फीट सिक्स इंचेस। तो ये आपकी डोर आ गई जो विथ। अब हाइट की बात करते हैं, करना है उसके लिए हम लोग क्या करेंगे भाई, इन दोनों को सेलेक्ट करके राइट क्लिक करके कनेक्ट मारते हैं, स्लाइडर से बिल्कुल नीचे इसको शिफ्ट कर देते हैं, इससे ज़्यादा जाएगा ही नहीं। ओके करिए और यहाँ पे आप टाइप करते हैं वाई पॉजिटिव में सेवन फीट, एंटर मारिए। तो ये आपका डोर आ गया किचन का बिल्कुल पार्टीशन। अब इस पॉलीगन को हम सेलेक्ट करें, अब चाहे तो आप डिलीट कर दें, मैं डिलीट नहीं करूंगा क्योंकि फ्यूचर रेफरेंस में हो सकता है काम हो एज अ डोर की तरह। तो इसको सेलेक्ट करके मैं डिटैच कर देता हूँ और नाम डाल देते हैं डोर।